नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है IND Hindi tech channel में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dhani one freedom card के बारे में। जी हाँ दोस्तों, वही कार्ड जो कहती है जीरो प्रतिशत इंटरेस्ट के साथ आप लोग dhani one freedom card इस्तेमाल करिए। इसमें अप टू पाँच लाख रुपया तक आपको लिमिट मिलेगा। dhani one freedom card की हिडन चार्ज आम लोगों को ढूंढना पूरी तरह से मुश्किल है। हम बहुत ज़्यादा मेहनत किए हैं उसकी पूरे हिडन चार्ज को ढूंढने में। तो यहाँ पर dhani one freedom card जो जीरो प्रतिशत आप लोगों को कहती है, इसके पीछे, पर्दे के पीछे हिडन चार्ज क्या है वो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे dhani one freedom card के बेनिफिट के बारे में। तो बेनिफिट क्या है कि इंस्टेंट क्रेडिट लाइन लिमिट आप लोगों को देती है, जिसमें आप लोगों को अप टू पाँच लाख रुपया तक इंस्टेंट ये एप्लीकेशन के जरिए आपको लिमिट देती है। मिनिमम तो पाँच हज़ार मिलता ही है। तो धानी मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए आप जो है dhani one freedom card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और वहां पर आप लोगों को लिमिट मिलता है, जहां पर अप टू पाँच लाख रुपया तक लिमिट मिलता है। इसमें आपको रुपे कार्ड मिलता है, जो कि फिजिकल कार्ड भी आपको मिलेंगे रुपे का। साथ ही साथ इसमें कैशबैक ऑफर्स भी रहती हैं, जो भी आप स्पेंड करोगे, ट्रांजैक्शंस करोगे, इस पर आपको कैशबैक भी मिलेगा। प्लस में एनी टाइम डॉक्टर कंसल्टेशन की सुविधा मिल जाती है, मेडिसिन पर डिस्काउंट मिलता है, इंस्टेंट अप्रूवल होता है और बहुत सारी सर्विसेज आपको इसमें मिलती है। लेकिन जो हिडन चार्ज जानोगे तो ये सारा सर्विसेज आप भूल जाओगे। उसके बाद ये दावा करती है जीरो प्रतिशत इंटरेस्ट ऑन स्पेंड, जो भी आप पैसे स्पेंड करोगे उस पर जीरो प्रतिशत की इंटरेस्ट ये लेंगे और आप लोग तीन महीने में उसे ईएमआई के तौर पर चुका सकते हो और उसका कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। ये ड्यू को चुकाने के लिए तीन महीने का समय क्यों देती हैं ये आपको आगे पता चल जाएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं चार्जेस के बारे में, ताकि आप लोग क्लियर ढंग से जान सके। और इनके जब आप जो प्ले स्टोर पर Dhani App देखोगे ना और इनके रिव्यू में देख लेना एक बार जाकर, one star one star one star भरे पड़े हुए हैं और जो हिडन चार्ज है ना इसी को लेकर वन स्टार भरे पड़े हैं। और चलिए चार्जेस के बारे में बात करती हैं। ज्वाइनिंग चार्ज इसका पाँच सौ रुपया प्लस जीएसटी है, लेकिन कभी-कभी कुछ यूजर्स को या फिर कभी-कभी ऑफर के वजह से आपको ये फ्री में भी कार्ड दे सकती हैं। इसके साथ ही धानी का मंथली चार्ज आता है, मंथली subscription चार्ज, जिसमें मिनिमम एक सौ निन्यानवे रुपया आता है और ये जो है लिमिट पर डिपेंड करता है कि आपका कितना लिमिट है। अगर पाँच हज़ार रुपया की लिमिट मिला है तो मंथली subscription चार्ज आपको एक सौ निन्यानवे रुपया देना पड़ेगा। इससे ज़्यादा का लिमिट है तो इससे ज़्यादा subscription चार्ज आएंगे, वो आपको दिखा देगा वहाँ पर, लेकिन मंथली subscription एक सौ निन्यानवे रुपया से कम नहीं है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। उसके बाद इन्होंने एक लिमिट डाल रखा है डेली ट्रांजैक्शंस लिमिट का। अगर डेली ट्रांजैक्शंस लिमिट आपका पाँच सौ रुपया सेट किया गया है तो एक दिन में मात्र पाँच सौ रुपया ही इस्तेमाल कर पाओगे, ट्रांजैक्शंस कर पाओगे। अगर ये एक हज़ार रुपया सेट किए हुए हैं तो एक हज़ार रुपया ही इस्तेमाल कर पाओगे एक दिन में, फिर कल जाकर आप लोग इस्तेमाल करोगे। फिर पंद्रह सौ अगर रखे हुए तो पंद्रह सौ ही इस्तेमाल करोगे एक दिन में, इससे ज़्यादा नहीं कर पाओगे।
चलिए दोस्तों, अब हम आपको एक एग्जांपल से बताने की कोशिश करते हैं जिसमें सारा कुछ hidden charges आपको पता चल जाएगा और ये एग्जांपल 100% रियल है जो कि कंज्यूमर कंप्लेंट होती है ऑनलाइन, वहां से मैंने लाया है। एक यूज़र ने पूरा डिटेल में बता रखा है। इन्होंने पाँच सौ रुपया यूज़ किया जो कि इनको डेली लिमिट में मिला था पाँच सौ रुपया इस्तेमाल करने को, तो इन्होंने पाँच सौ रुपया यूज़ किया। पाँच सौ रुपया यूज़ करने के बाद कुछ घंटे बाद इनको तीन ई एम आई में पे करने को मिला, जैसा कि मैंने आपको बताया। पहला ई एम आई दो सौ पंद्रह रुपया का, दूसरा ई एम आई दो सौ सोलह का और तीसरा ई एम आई दो सौ चौदह रुपया का इनका बना। टोटल छः सौ पैंतालीस रुपया हो जाता है। अब यहीं पर देख लीजिए, पाँच सौ रुपया इन्होंने इस्तेमाल किया और छः सौ पैंतालीस रुपया का ई एम आई बताया गया, जो कि एक सौ पैंतालीस रुपया एक्स्ट्रा। तो इसमें क्या है कि आपको पहले पेमेंट करने के भी ऑप्शन नहीं मिलेंगे, मतलब आपने स्पेंड कर लिया, अगर आपका मन है कि जितना भी हम स्पेंड किए हैं वो एक ही बार में पेमेंट कर दे, तो ना भाई ऐसा नहीं होगा, आपको ईएमआई के तौर पर ही पेमेंट करना पड़ेगा। अब ईएमआई में क्या है तो स्टाम्प ड्यूटी चार्ज भी लगते हैं, उसके बाद इसमें जो है आपको subscription, प्रत्येक महीना subscription जो कि एक सौ निन्यानवे रुपया मिनिमम आपको देना ही पड़ेगा। तो ये जीरो प्रतिशत लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो प्रतिशत से ज़्यादा तो इधर चार्ज ले रहे हैं। यहाँ पर इनको मतलब मैंने आपको बता दिया कितना ईएमआई पड़ा। अब डेढ़ सौ रुपया इन्होंने लिखा कि स्टाम्प ड्यूटी चार्ज के नाम से लगा दिया। उसके बाद मैंने दो महीना और वेट किया, वेट करने के बाद एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे करके दोनों महीना subscription चार्ज कटे। उसके बाद इन्होंने लिखा कि भाई स्टाम्प ड्यूटी चार्ज जो है मुझे डेढ़ सौ रुपया और देना पड़ा, जो कि मैं अगर इस्तेमाल कर रखा था तो उसका तो भुगतान करना बनता ही है, और यहाँ पर स्टाम्प ड्यूटी चार्ज ये लेते गए हमसे। उसके बाद subscription ये लेते गए। तो आप सोच कर चलिए, पाँच सौ रुपया इन्होंने इस्तेमाल किया, तीन महीना में इनको पेमेंट करने की ऑप्शन दिया गया और तीन महीना में subscription एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे करके जोड़ लीजिए, टोटल पाँच सौ संतानवे रुपया सिर्फ और सिर्फ subscription इन्होंने पेड किया, सोच लो। और जो ईएमआई इन्होंने पेड किया वो तो अलग बात है, जो पैसे इन्होंने इस्तेमाल किया था उसका भुगतान किया, फिर स्टाम्प ड्यूटी चार्ज ये भुगतान किए, ये अलग बातें हैं। तो इनको जो है मतलब टोटल के टोटल एक हज़ार सैंतालीस रुपया एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ा। मतलब पाँच सौ रुपया इन्होंने इस्तेमाल किया और एक हज़ार सैंतालीस रुपया एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ा। सोच लीजिए कितना ज़्यादा hidden charges है। और ये कहीं नहीं, बहुत मुश्किल लगा है, मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लगा है ये हिडन चार्ज को ढूंढने में। अच्छा, लिमिट अगर पाँच हज़ार रुपया रहता है तो subscription एक सौ निन्यानवे या फिर दो सौ के आसपास आएंगे, लेकिन वही लिमिट आपका मतलब दस हज़ार हो जाता है, पंद्रह हज़ार दिया जाता है, तो ऐसे में subscription अमाउंट भी चेंज हो जाती हैं, मतलब आपका दो सौ से हो जाएगा तीन सौ, चार सौ ऐसे करके। और वो जो subscription है ना वो हर एक महीना कटेंगे, चाहे आप कार्ड इस्तेमाल करें, लिमिट इस्तेमाल करें या फिर ना करें। अब मजबूरन में अगर इस्तेमाल नहीं करोगे तो भी subscription चार्ज देना, सोचोगे subscription चार्ज दे रहे हैं तो इस्तेमाल कर ही लेते हैं, तो जब इस्तेमाल करोगे तो स्टाम्प ड्यूटी चार्ज देना, तो मतलब एक चार्ज बढ़ ही जाता है और बोला जाता है जीरो प्रतिशत। तो ये सच है कि जीरो प्रतिशत में दिया जाता है, इंटरेस्ट आपसे नहीं लिया जाता, लेकिन साइड से हिडन चार्ज तो देख लो कितना ज़्यादा लिया जाता है।
और जहां तक कि मैं पहुंच पाया हूं ना, वहां तक कि मैंने आपको जानकारी दिया है। हो सकता है इससे और ज़्यादा मतलब हिडन चार्ज हो और सारे हिडन चार्ज हो, तो अगर कुछ छूट रहा होगा तो वीडियो के नीचे आप लोग कमेंट करके और लोगों को सूचित जरूर करा दीजिएगा। फिलहाल मुझे लगा स्टाम्प ड्यूटी चार्ज और जो यहाँ पर मंथली subscription चार्ज है ये लगा, जो कि बहुत ज़्यादा चार्ज लगा। आप लोगों को क्या लगता है वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा। और हम कभी भी इस तरह के कार्ड जो है अपना पर्सनली बता रहा हूँ इस्तेमाल नहीं करते हैं और ना फ्यूचर में कभी करेंगे। आप लोगों का क्या कहना है जरूर बताइएगा वीडियो के नीचे कमेंट करके। एक बात और बता दूं कि धनी का एक वॉलेट आता है, वो बहुत अच्छा सर्विस है, उसमें आप लोग वॉलेट इस्तेमाल करो जिसमें अपने से ही पैसे डालोगे और एक कार्ड मिलता है जो कि फ्री कार्ड मिलता है, वो इस्तेमाल करो, कोई दिक्कत नहीं है। जो कि वो फ्री वर्चुअल कार्ड आप लोगों को मिल जाती है और उस पर एक प्रतिशत दो प्रतिशत के अनुसार से कैशबैक भी मिल जाता है। लेकिन आप सोचोगे कि one freedom card मतलब कुछ लिमिट ले लेते हैं, कितना भी बड़ा ऑफर क्यों ना रहे, इस चक्कर में अगर आप पड़ोगे तो इस तरह के चार्ज आपको देना पड़ेगा। I hope आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, सारा कुछ पता चल गया होगा। और क्लोजिंग के बारे में बात करें तो उतना आसान नहीं है इसे बंद करवाना। काफ़ी सारे वेबसाइट पर मैंने देखा, काफ़ी सारे पोर्टल पर मैंने देखा, कोई भी वेबसाइट वाला या फिर पोर्टल वाला रिकमेंड नहीं किए हुए थे कि आप इस चीज़ को लीजिए। और इसके साथ ही ये भी लिखे हुए थे कि इतना आसान नहीं है इसे क्लोज़ करवाना, कस्टमर केयर से बात करो, फलाना करो, ढिकाना करो। धनी के बारे में अगर कुछ भी कहना है तो वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा। धनी को लेकर वीडियो को डिसलाइक मत करिएगा, क्योंकि हम आपके लिए मेहनत करके ये वीडियो लाए हैं और सारा इन्फॉर्मेशन देने की प्रयत्न किए हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर किसी कंपनी या फिर कार्ड या फिर कोई सर्विस से जुड़ी किसी भी हिडन चार्ज के बारे में जानकारी चाहिए, वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें जरूर सूचित करें। धन्यवाद।